हेलो इवरोवान कैसे आप सब एक बार पुनाहाश सिव कोचिंग क्लासेश पर स्वगाय था उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, भेतर होंगे, आपकी पढ़ाई भेतर चल दी होगी त्रेमासिक परिष्छा 2024-2025 का बहुत इक सास्थ का ये पेपर है और जितने भी अबजेक्टिव है, सभी के लिए हलफुल है और आप सब को तयार भी करना है चाहिए आप किसी भी बोट से हैं, उनके लिए भी हलफुल है और इसके पहले भी मैंने जो त्रेमासिक के तीन सेट आ चुके हैं, वो मैंने अप्लोड कर दिया है अब देखो भाई सहाब हो सकता है आपके जिले का ये पेपर ना हो, लेकिन मेरा दायर तो है कि जितने भी पेपर आ रहे हैं उनका मैं सल्यूशन प्रवाइड करता हूं, हो सकता है आपको बाद में भी रिवीजन में काम आ जाए चलिए देखते हैं, पहला प्रशन है, बिंदु आबेस क्यू के कार्ण आर दोरी पर बिभाव विद्दु छेतर स्वरी, विद्दु छेतर की तीवरता किस पर डिपेंड करता है बच्चों, तो विद्दु छेतर की तीवरता ये सेकेर नंबर हो जाएगा इस पर निर्भर करता है, क्योंकि वद्दु छेतर के बिच कोर्ण जो हता है, बच्चों कितना नब्बे डिग्री, जिस बच्चे ने पेपर वेजा है, थोड़ा सा अच्छे तरीके से नहीं वेजा, इस कार्ण से उतना समझ में नहीं आता है, विद्दु दारिता का ऐसा ही मातरक जो हता है, फैरड होता है, विद्दु दारिता का ऐसा ही मातरक फैरड, लेकिन ये आप लोग थोड़ा सा सुनेंगे, तो आसानी से बन जाएगा, विशिष्ट प्रितरोद का मातरक होता है, ओम मीटर होता है, ओके, चलिए, आगे देखते हैं बच्चों, एक गति प्रिता का मातरक बताना बच्चों, तो यहाँ पर हो जाएगा, न्यूटन प्रती अम्पियर मीटर, यह हो जाएगा, न्यूटन प्रती अम्पियर मीटर, इसके बाद बच्चों, रिक्तिस्थान की पूर्ती करना है, प्रेरकत्तों का विमेशूत्र बताना है, आपको प् एंपियर मीटर बच्चों एंपियर मीटर हो जाएगा ऐसा ही पद्धत में चुम्बक सीलता का मात्रा म्यू का मात्रा कितना होता है हेंडी प्रति मीटर होता है और न्यूटन बटे एंपियर स्क्वेर न्यूटन प्रति एंपियर स्क्वेर तो आप एंपियर में ऐसा लिखे न्यूटन प्रती एंपियर स्क्वेर इसके बाद एक फैरेड एक कुलाम बटे एक बोल्ट के बराबर होता है एक कुलाम बटे एक बोल्ट आबेस का विमी सूत्र धारागुणे समयनी ए और टी हो जाएगा इसके बाद यहाँ पे सही जोड़ी मिलान करना है देखिए यहाँ पर गलत भी रहेगा एक कोशन गलत है यहाँ पे तो चुमिके छेतर का टेसला होता है धुरूप राबल का टेसला मिलाएंगे यहाँ पर क्योंकि देखिए धारा घनातों का मात्राक होगा बच्चो एंपियर प्रती मीटर स्क्वेर विद्द विभाव जो है यहाँ पे देखिए धारीता जो फायरड पे चला जाएगा विद्द विभाव जो है जूल प्रती कुलाम में चला जाएगा लारंजबल क्यूवीवी साइन थीटा और धारा पित्रक किर्चाप ने दिया था तो यहाँ पर धुरूप प्रावल का टेशला से जाएगा चुमिकी छेत्र से जाएगा जबकि कुछ अलग होना चाहिए आबेस कैसा ही मात्रा कुलाम होता है प्रतीबी कभी बहुत सून होता है तार की लंबाई 100 cm होता है धारा मापी धारा की दिसा बताता है भुचुमिकी बल रेखाएं कैसी होती है तो आपके चुमिकी धुरूप जो आपका एन होता है बच्चो उतरी धुरूप यहाँ पर चुमिकी छेत्रेखाएं प्रवेस करती है और दच्चने धुरूप से निकलती है यह आप चुमबक और भुचुमबक में अंतर है ध्यान से समझेगा क्योंकि जो चुमिकी छेत्रेखाएं होती है छड़ चुमबक में एन से निकल कर एस पर समप्त होती है लेकिन प्रत्वी में ऐसा नहीं होता है ठीक है बच्चो उसका उल्टा होता है दो प्रकार के संधाईत का नाम बेलनाकार और गोलिये संधाईतर अब देखो यह थोड़ा सा कोश्चन ऐसे नहीं आना जाए क्योंकि संधाईतर के प्रकार अब आपके सलेवस में हैं समांतर प्रेट संधाईतर बेलनाकार संधायत्र, गोली है संधारित्र, तो ये समांतर संधायत्रों के प्रकार हो जाते हैं, और इसके बाद सत्ता सत्ता बताना है, तो बिद्दु छेत्रे खाएं, खुला बक्र बनाती बिल्कुल सही है, बिद्दु भीवो सदिस रासी गलात है भई, क्योंकि अदिस ह बढ़ेगा अतिचालाग प्रदार्थ की अतिचालागता सुनोती है सत्त है देखो अतिचालागता भी हट गया है अब है नहीं सलवेस फिर भी आ गया संट स्रेडी क्रम में जोड़ा जाता है नहीं समांतर क्रम में जोड़ा जाता है लेंज कनिया मोर्जा सनरचन के अनुकु है तो बिल्कुल सत्त है वाकि इसका पूरा पेपर में टेली ग्राम में शेयर कर दिया हूं डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा सीव कोचिंग क्लासस के नाम से टेली ग्राम है जोईन जरूर कर लें क्योंकि बच्चों हमें पेपर जो भी आएगा भेजता रहूंगा बाद में इसका सल्यूसन भी कराऊंगा तो हैना आपको मिलता रहेगा हमारे चैनल पर जुड़े जाएए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सारे कोश्चन है ने उन कोश्चन सारे कोश्चन सारे पढ़ लेना देख लेना डाउनलोड कर लेना सारे प्रश्णों को तयार कर लेना ओके बच्चों फिलाल अभी के लिए इतना ही जैहिंद बंदमात्रम